Asansol chamber of commerce के नए अध्यक्ष चुने गए Naresh Agarwal. सचिन राय को हराकर तीसरी बार बने चेंबर अध्यक्ष। चेंबर के सचिव चुने गए शंभू झा। ओम बगड़िया ने जीता सीनियर उपाध्यक्ष पद का चुनाव। विनोद गुप्ता और सतपाल कीर चुने गए उपाध्यक्ष। राज्य के श्रम व कानून मंत्री मलय घटक के खिलाफ उनके ही विधानसभा क्षेत्र के अल्पसंख्यक समुदाय के पार्षदों ने खोला मोर्चा।
हमारी बात हम उर्दू में हिंदी में बोलते हैं अपने एमएलए साहब को, शायद हमारी बात वो नहीं समझ पा रहे हैं ये क्या कहना चाहते हैं। तो हम चाहते हैं कि हमारा भी माने उर्दू नहीं मुसलमान कोई कैंडिडेट हो।
सारी आशंकाओं को निर्मूल करते हुए Asansol Chamber Of Commerce ने अपना चुनाव शांतिपूर्ण तरीके से संपन्न कर लिया है और नई कार्यकारिणी तथा नए अध्यक्ष का चुनाव कर लिया है। चेंबर अध्यक्ष पद के लिए Naresh Agarwal तीसरी बार चुन लिए गए हैं। एक कड़े मुकाबले में उन्होंने अपने प्रतिद्वंदी सचिन राय को 56 वोटों से हरा दिया है। Naresh Agarwal को कुल 201 वोट मिले, जबकि सचिन राय को 145। लेकिन वहीं सचिन राय पैनल के ही शंभू झा सचिव पद का चुनाव जीत गए हैं। उन्होंने Naresh Agarwal पैनल के प्रत्याशी दयानंद प्रसाद को 78 वोटों से हरा दिया है। चेंबर की संपत्ति बेचने के आरोपों में घिरे ओम बगड़िया ने भी अपने दो प्रतिद्वंदियों महावीर शर्मा और रविंद्र पसारी को मात देकर चुनाव जीत लिया है। वहीं उपाध्यक्ष पद पर विनोद गुप्ता और सतपाल सिंह कीर उर्फ पिंकी ने चुनाव जीता है। विनोद गुप्ता को 204 मत मिले, जबकि सतपाल सिंह कीर ने उनसे अधिक 231 वोट हासिल किए। उपाध्यक्ष पद पर नरेश गुट के प्रत्याशी सुरजीत सिंह मक्कर को 117 वोट मिले हैं। दो संयुक्त सचिव पद पर विनय कुमार शर्मा और सुमित कुमार दास चुने गए हैं। चेंबर के नए कोषाध्यक्ष Naresh Agarwal गुट के आलोक धर और संयुक्त कोषाध्यक्ष संतोष दत्ता चुने गए हैं। इसके अलावा 22 कार्यकारिणी सदस्य भी चुने गए। बुधवार की शाम मतगणना के बाद चेंबर चुनाव के मुख्य चुनाव अधिकारी जगदीश प्रसाद केडिया ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में चुने गए पदाधिकारियों और कार्यकारिणी सदस्यों के नामों का ऐलान किया।
चेंबर का इलेक्शन 2020-2022 का बहुत बढ़िया से हुआ, शांति से हुआ, पीसफुली हुआ। पूरा मेंबर लोग भी सहयोग किया, प्रेस भी सहयोग किया और बहुत बढ़िया से हुआ। इसके लिए हम मेरा मेंबर को, मेरा प्रेस को, सबको धन्यवाद देते हैं। सबसे पहले प्रेसिडेंट Naresh Agarwal 201 vote से declared elected, Sachindra Nath Rai defeated 145 vote, Om Prakash Bagaria senior vice president declared elected 206 vote, Ravindra Pasari 75 defeated, Mahavir Prasad Sharma 54 defeated. Vice president में दो आदमी declared elected, Satpal Singh Kheer 231 declared elected, Vinod Kumar Gupta vice president 204 declared elected. Surjeet Singh Makkar vice president में 117 से डिफीटेड। और सेक्रेटरी में Shambhunath Jha 208 vote declared elected. Dayanand Prasad defeated 132 vote. Joint secretary 2 declared elected. Vinay Kumar Sharma 237 declared elected. Sunit Kumar Das joint secretary declared elected 192।
चुने गए पदाधिकारियों और कार्यकारिणी सदस्यों को सर्टिफिकेट देने के बाद नए निर्वाचित अध्यक्ष Naresh Agarwal और नए निर्वाचित सचिव शंभू झा को उनका कार्यभार भी सौंप दिया गया। मुख्य चुनाव अधिकारी जगदीश प्रसाद की उपस्थिति में पूर्व अध्यक्ष ओम बागड़िया ने Naresh Agarwal को अध्यक्ष पद की कुर्सी पर बैठाया।
मैं Naresh Agarwal जी प्रेसिडेंट होने के नाते इनको इनकी चेयर सौंप रहा हूँ। आप लोग इसलिए ठोको ताली ठोको।
इस मौके पर अन्य पदाधिकारी भी मौजूद थे। उसके बाद नए निर्वाचित सचिव शंभू झा को भी उनके कक्ष में ले जाकर उनका पदभार सौंप दिया गया।
आप लोग से मिलकर अच्छा लगा।
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Asansol chamber of commerce का चुनाव तनावपूर्ण माहौल में शुरू हुआ था, लेकिन मंगलवार को मतदान के दिन और बुधवार को मतगणना और नतीजों की घोषणा के बाद से सारा तनाव दूर हो गया है। दो खेमों यानी दो पैनलों के उम्मीदवार चुनाव में खड़े थे, लेकिन मजे की बात रही कि नई कार्यकारिणी में दोनों खेमे के सदस्य चुने गए हैं। जहां अध्यक्ष Naresh Agarwal चुने गए हैं तो सचिव सचिन राय पैनल के शंभू झा चुने गए हैं। वहीं सीनियर उपाध्यक्ष सचिन राय के ही खेमे के ओम बगड़िया चुने गए हैं, जबकि दोनों उपाध्यक्ष इसी खेमे के विनोद गुप्ता और सतपाल सिंह कीर चुने गए हैं। वहीं कोषाध्यक्ष नरेश गुट के आलोक धर चुने गए हैं। इस तरह से नई कार्यकारिणी गुटविहीन हो गई है और एक तरह से मिलीजुली सरकार बन गई है। नतीजों की घोषणा के समय भी सभी चुने गए पदाधिकारियों और कार्यकारिणी सदस्यों में आपसी सौहार्द दिखा। उन सभी ने एकजुटता के साथ काम करने का भी भरोसा दिया है।
बहुत अच्छा लग रहा है। इसका मतलब यही है कि मेंबर्स हम लोग को पसंद करते हैं और जीत और हार तो देखिए लगती ही रहती है। जो जीते हैं उनको भी बहुत बहुत बधाई, जो हारे हैं उनके लिए भी यही कहूँगा कि हार और जीत तो चलती ही रहती है। They should try their luck next time, ज़रूर सक्सेस होंगे। और सबसे बड़ी बात यह है कि क्लब की उन्नति के लिए सबको मिलकर काम करना है।
बहुत अच्छा अनुभव हो रहा है। सबसे पहले तो मैं सब अपने व्यापारी बंधुओं को तहे दिल से हार्दिक बधाई देना चाहूँगा कि उन्होंने एक अच्छे उम्मीदवार के हिसाब से मेरे को वोट देकर अपना अमूल्य और कीमती वोट देकर विजय बनाया। और मैं आशा करता हूँ कि आगे भी मैं उनके उम्मीद पर खरा उतरूंगा। चेंबर में जाके जो भी बन पड़ता है, जो भी अच्छा से अच्छा उनके लिए मैं सहयोग, कोई भी उनकी तकलीफ होगी तो मैं उसका समाधान करने की पूरी पूरी चेष्टा करूंगा।
बहुत अच्छा लग रहा है। सभी को, व्यवसायियों को धन्यवाद जिसने मेरे को वोट दिया और जिसने मेरे पर भरोसा किया है, मैं सबको धन्यवाद देता हूं। अभी कमेटी का रिजल्ट आ गया है।
बहुत ही खुशी की बात है कि हम तीन भाई मिलके कमेटी में खड़े हुए थे और तीनों ही अच्छे वोट से खड़े हुए हैं। मैं आशा करता हूं कि हम लोग जरूर चेंबर के लिए कुछ न कुछ अच्छा ही करेंगे। पिछली बार जो हुई उसको भूल जाना ही बेहतर होगा और उम्मीद करते हैं कि हमारी तरफ से कोई गलती नहीं होगी। धन्यवाद।
सबसे पहले सभी मतदाताओं का धन्यवाद जो कल के चुनाव में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिए और हमें इतने मतों से विजय करवाया, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और मैं ये वादा कर सकता हूँ कि व्यवसायी वर्ग के लिए जितना हो सके, जो भी हो सके मेरे से बन पड़े, वो कार्य जरूर करूँगा जो व्यवसाय हित के लिए अच्छा हो। धन्यवाद।
बहरहाल बुधवार की सुबह मतगणना शुरू होने के दौरान मतदान के दिन की तरह चहल पहल नहीं थी। सुबह से ही Naresh Agarwal अपनी टीम के कुछ सदस्यों के साथ मौजूद रहे, लेकिन अध्यक्ष पद के दूसरे उम्मीदवार सचिन राय सुबह से चेंबर भवन नहीं आए। अलबत्ता उनके सीनियर उपाध्यक्ष पद के उम्मीदवार ओम बगड़िया, उपाध्यक्ष पद के उम्मीदवार विनोद गुप्ता और सचिव पद के उम्मीदवार शंभू झा अन्य उम्मीदवारों के साथ मौजूद रहे। बहरहाल मतगणना का काम 5 टेबलों पर मुख्य चुनाव अधिकारी जगदीश प्रसाद केडिया, अपने सहायक चुनाव अधिकारी जगदीश बागड़ी और सतीश सेठ के साथ कराने में व्यस्त रहे। सुबह पुलिस अधिकारी ने भी आकर मतगणना कार्यों का मुआयना किया। दोपहर बाद धीरे धीरे चेंबर सदस्यों का आना शुरू हुआ। इस दौरान पुलिस की कॉम्बैट फोर्स के जवान भी चेंबर भवन के सामने मौजूद रहे। हालांकि चेंबर की मतगणना के दौरान किसी तरह की कोई अप्रिय घटना नहीं हुई और पुलिस के हस्तक्षेप की कोई जरूरत नहीं पड़ी।
Burnpur শিল্পাঞ্চলের মানুষের চাহিদা পূরণে স্টেশন রোডের
Saksham plaza
electronics বিপণীর জগতে এক মহা বিপ্লব ঘটিয়ে ফেলেছে তাদের বিপুল সম্ভারে ও অত্যাশ্চর্য বিশেষ ছাড়ে। AC, LCD TV, washing machine, DVD player, micro oven, fridge, সঙ্গে থাকছে এক্সচেঞ্জ অফার এবং প্রত্যেক কেনাকাটার সঙ্গে থাকছে আকর্ষণীয় gift.
Saksham plaza.
Station road, Burnpur.
Asansol नगर निगम के तत्वाधान में मिशन निर्मल बांग्ला को सफल बनाएं।
हमारी प्रतिज्ञा हमारा गर्व।
एक बात सभी याद रखें,
कचरा जहां तहां ना फेंके।
कौन सा कचरा कहां डालना है अच्छी तरह से समझना है।
स्वयं जागरूक हो, औरों को भी जागरूक करें।
रिड्यूस, रीयूज और रिसाइकिल प्रक्रिया को अपनाएंगे, सुंदर स्वस्थ आसनसोल बनाएंगे।
आसनसोल नगर निगम के ग्रीन और ब्लू बीन का सही इस्तेमाल करें, प्लास्टिक का व्यवहार ना करें। आसनसोल नगर निगम सदैव आपकी सेवा में उपस्थित है।
Clean Asansol, green Asansol.
Durga Puja के आगमन पर नए एक्सक्लूसिव ड्रेसों के साथ फुल्ली सैनिटाइज और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए श्री बालाजी फैशन आपका स्वागत करता है। वाजिब दरों पर फैंसी साड़ी सहित अन्य ड्रेसों की खरीदारी करें। आज ही आए बालाजी फैशन, हर घर की पसंद। GT road opposite Subhash institute, Asansol.
नमस्कार, हम लोग कोविड-19 के लेके फुल सैनिटाइज करके स्टोर फिर से ओपन किए हैं। आप लोग हमारे यहाँ आइए, साड़ी, सूट्स, लहंगा के लुत्फ उठाइए और हमारे यहाँ सारे वेडिंग कलेक्शन भी अवेलेबल है।
जय श्री टेलीकॉम, एक मल्टी ब्रांड मोबाइल शोरूम। अगर आपको लेटेस्ट ब्रांड का मोबाइल चाहिए तो तुरंत आइए बर्नपुर के स्टेशन रोड स्थित जय श्री टेलीकॉम। यहाँ ऑनलाइन प्राइस पर हर ब्रांड का मोबाइल उपलब्ध है। सभी कंपनियों से इजी फाइनेंस की सुविधा। तो देर न कीजिए, तुरंत आइए बर्नपुर के स्टेशन रोड स्थित Jai Shri telecom, a house for multi brand mobile phone, station road, Burnpur.
Paschim Bengal सरकार में श्रम और कानून मंत्री तथा आसनसोल उत्तर विधानसभा क्षेत्र के विधायक मलय घटक के खिलाफ उनके ही विधानसभा क्षेत्र के तृणमूल कांग्रेस के ही 5 पार्षदों व पूर्व पार्षदों ने मोर्चा खोल दिया है। ये पांचों अल्पसंख्यक वर्ग से आते हैं। रेलपार के अल्पसंख्यक बहुल इलाके का प्रतिनिधित्व करने वाले पार्षदों गुलाम सरवर, हाजी नासिम अंसारी व वसीमुल हक तथा पूर्व पार्षद सैफुद्दीन अंसारी व पूर्व MIC Rabiul इस्लाम ने बुधवार को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर अपने ही पार्टी नेतृत्व से एक बड़ी मांग कर दी है कि तृणमूल कांग्रेस आसनसोल उत्तर सीट से अगले विधानसभा चुनाव में किसी अल्पसंख्यक समुदाय के प्रतिनिधि को उम्मीदवार बनाए, क्योंकि इससे रेलपार अंचल का विकास हो पाएगा। इन तृणमूल नेताओं ने यह भी आरोप लगाया कि अल्पसंख्यक समुदाय वाले इलाके में विकास का काम समुचित नहीं हुआ है। तृणमूल कांग्रेस के इन नेताओं द्वारा अपने ही सिटिंग विधायक को बदलने की मांग करना निश्चित रूप से मलय घटक के लिए बड़ा सेटबैक है।
आप देख लीजिए, नॉर्थ में 5 है हम लोग, या जहाँ 50,000 वोटर्स करीब करीब मुस्लिम है। आप वहां पर देख लीजिए, कोई डेवलपमेंट का काम, एजुकेशन का काम, स्वास्थ्य का काम अगर है तो आप हमको बता दीजिए। हम लोग का डिमांड है फुटबॉल ग्राउंड का, पार्क का, तमाम चीज। हम लोग जमीन से जुड़े हुए हैं ना, लोग हम लोगों के पास शिकायत करते हैं ना। अगर ये शिकायत अपने दिल में रख करके हम मिसगाइड करें तो फिर हम ममता बनर्जी को धोखा दे रहे हैं। अपनी बात मैंने पहुंचा दिया, बाकी फैसला तो हमारी सुप्रीम करेंगे।
मैंने कहीं ना कहीं राज्य सरकार नॉर्थ विधानसभा में काम नहीं की है, विफल रही है,
না না, রাজ্যসভা কোনো কথা আসছে না কিন্তু এখানে
क्योंकि वहां
यहाँ एमएलए का बात है, सिर्फ 4 वार्ड में काम नहीं हुआ।
वो तो सर राज्य सरकार की प्रतिनिधि नॉर्थ
मैं तो कह रहा हूँ 4 वार्ड में काम नहीं हुआ, आसनसोल में काम हुई, 4 वार्ड में जो माइनॉरिटी का वार्ड है इसमें काम नहीं हुआ। आप लोग चलिए देख लिए इलाका। जिस कौम को खत्म करना हो उससे तालीम छीन लो, खत्म हो जाएगा। आज हमें ऐसा महसूस हो रहा है कि हम माइनॉरिटी से हमारा तालीम को छीन लिया गया। आज से 2 साल 3 साल पहले कई एक हिंदी मीडियम स्कूल, कई एक बांग्ला मीडियम स्कूल अपग्रेडेशन हुआ। हमारा 2 स्कूल गया था, एक Abul Kalam Azad free primary school, एक Babu Talab Kazi Nazrul Islam free primary school, और दोनों को अपग्रेडेशन के लिए दिया गया था, वो नहीं हुआ। क्यों? हमारा बहुत सारा डिमांड है, हाई स्कूल का डिमांड है, माने स्कूल का डिमांड है, कॉलेज का डिमांड है, हमारा बात नहीं सुन पा रहे हैं। हमारा कॉलेज माने हॉस्पिटल का डिमांड है, हमारा माने आरसीएच हॉस्पिटल एक ऐसी पड़ा हुआ, हमारे रेल पार के लोग बहुत परेशान होते हैं, आना पड़ता है हम लोग को यहाँ माने साउथ में, यहाँ आने के बाद इलाज सही से नहीं हो पा रहा, बहुत परेशानी होता है, रास्ता में बहुत सारे हादसे हो जाते हैं। और हमारे एमएलए साहब कहते हैं कि वो हमको माने अजीब अजीब तरह का बात करते हैं। इसीलिए हम लोग को तकलीफ है कि हमारी बात हम उर्दू में हिंदी में बोलते हैं अपने एमएलए साहब को, शायद हमारी बात वो नहीं समझ पा रहे हैं, ये क्या कहना चाहते हैं। तो हम चाहते हैं कि हमारा भी माने उर्दू नहीं मुसलमान कोई कैंडिडेट हो या बंगला नहीं मुसलमान कोई कैंडिडेट हो, कम से कम हमारा बात तो समझे।
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hindu Jagran Manch ने भारत खासकर बंगाल समेत पाकिस्तान और बांग्लादेश में हिंदुओं की चुनावी वोट के लिए अनदेखी किए जाने पर जुलूस निकाला और एसडीएम ऑफिस के समक्ष प्रदर्शन किया।
हम भी देंगे, और हम भी देंगे, और तुमको देंगे, और तुमको देंगे, तो बार बार से, तो जान जान से, बोलो भारत माता की।
यहां जोरदार नारेबाजी की गई। hindu jagran manch के जिला विस्तारक अमित सरकार ने कहा कि आज भी बंगाल के कई ऐसे इलाके हैं जहां दुर्गा पूजा नहीं करने दी जाती है।
পশ্চিমবাংলায় একটা ভোট পার্সেন্টেজের জন্যে, রাজনৈতিক সুবিধা নেবার জন্যে হিন্দুরা হিন্দুর দেশে বঞ্চিত, এ বিষয়ে দ্বিতীয় কোনো প্রশ্ন হবে না। হিন্দুরা হিন্দুর দেশে বঞ্চিত, সেটা ভারতবর্ষে, পশ্চিমবাংলায় তো বিশালভাবে দেখা যাচ্ছে। নিশ্চিত নিশ্চিত আপনারা সবাই অনুভব করেছেন। আমি ক্যানিংয়ের উদাহরণ দিতে পারি, দক্ষিণ চব্বিশ পরগনার উদাহরণ দিতে পারি, উত্তর চব্বিশ পরগনার উদাহরণ দিতে পারি, যেখানে দুর্গাপূজা হয় না, যেখানে দুর্গা বিসর্জন হয় না, যেখানে সরস্বতী পূজা হয় না, যেখানে যখন তখন অত্যাচার চলে। আজকেও যদি আপনারা নিশ্চিত খবর দেখেছেন, আজকেও বসিরহাট থেকে একজন জঙ্গিকে ধরা পড়েছে। 2004 সালে হিঙ্গলগঞ্জ বর্ডার থেকে যে জঙ্গিকে ধরা হয়েছিল, সেই জঙ্গির যে প্ল্যানিং ছিল দিল্লি বোম বিস্ফোরণের নায়ক, আজকে সেই একদম অগ্নিস্তূপের মধ্যে দাঁড়িয়ে আমরা হিন্দুদের কথা বলছি।
बुधवार की सुबह आसनसोल के जामुरिया थाना के अंतर्गत राष्ट्रीय राजमार्ग 2 के गोविंद नगर मोड़ के समीप एक टैंकर अचानक पलट गया। रसायन से भरा यह टैंकर बिहार से आ रहा था और हल्दिया जा रहा था। टैंकर के पलटने से रास्ते पर चारों ओर रसायन फैल गया। इसके बाद उस रसायन को लेकर लोग टूट पड़े। घी या डालडा समझकर लोग उस रसायन की लूटपाट करने में जुट गए। रसायन के रास्ते में फैलने के कारण काफी फिसलन हो गई थी, इससे यातायात को रोक देना पड़ा। पुलिस सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार टैंकर में साबुन बनाने में इस्तेमाल होने वाले रसायन लदा हुआ था।
हमको आसनसोल जाना था।
अच्छा, अभी क्या देख रहे हैं?
अभी तो देख रहे हैं तेल वाला गाड़ी पलटी हुआ है।
हाँ, तो अभी आपको क्या दिक्कत हो रहा है?
जी हाँ, दिक्कत बस का दिक्कत हो रहा, हमको तो देवघर जाना है, तो बस का प्रॉब्लम हो गया, फिर हम कैसे निकलेंगे उसके लिए तो ये मुश्किल है।
हम्म। कितना देर से खड़ा है?
बहुत देर से खड़े हैं।
वही जो बस थे वहाँ छोड़ दिए, बस खड़ा है।
क्या बोला बस वाला?
बस वाला कुछ नहीं बोला, हम उतर के चल गए।
अच्छा, अभी क्या हुआ है यहाँ पर देख रहे हैं?
हाँ, क्या हुआ है? वही accedent हुआ है।
एगो गाड़ी का पलटी मार दिया, तेल का गाड़ी।
हम्म।
तो हम लोग काम में जा रहे थे, बेकार लड़का है, दिन मजदूरी काम करते हैं, यहाँ गाड़ी का पलटी मिल गया, मार दिया, और काम मिलेगा हम लोग को?
हम्म।
नहीं मिलेगा। यही समस्या है हम लोग का।
हम्म। कितना देर से खड़ा है?
हमारा 2 घंटे से यहाँ टाइम भी हो गया, हम 8 बजे पहुँचने पड़ता है, 8 बजे के बाद काम नहीं मिलेगा।